Hello everyone, this is Arpit with a brand new video on my channel guys. और आज की इस वीडियो में मैं तुम्हें एक चीज़ बताता हूँ कि bgmi के ऑफिशियली अनबैन होने से पहले तुम एक काम कर लो जो तुम्हारे सेंसिटिविटी और तुम्हारे कंट्रोल्स को बचा के रखने में काम आएगा। क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों से सुना और बहुत सारे र्यूमर्स भी है कि जब BGMI 2.0 या BGMI का जो भी नया अपडेट आएगा उसमें नई एप्लीकेशन आएगी, जो कि ऑलरेडी मैं पुरानी वीडियो में तुम लोगों को बता सकूँ बता चुका हूँ। बट अगर ऐसा होता है, नई एप्लीकेशन आती है, तो ऐसे र्यूमर्स भी है। मैं तुम्हें रूमर्स मतलब रूमर्स नहीं बोलूंगा, मैं तुम्हें बाकायदा फोटो दिखाता हूँ यहाँ पे स्क्रीन पे। ये तुम यहाँ पे स्क्रीनशॉट देख सकते हो, message from BGMI support team, support team का मैसेज आया है, once the game comes back the setting will be resetted. ठीक है, you need to set settings, sensitivity, layout and other stuff, social account will be reauthenticated, we can expect the game with 2.6 update. मतलब शायद BGMI 2.0 या नया BGMI के नाम से नहीं आने वाला, 2.6 अपडेट के नाम से कुछ ऐसा आएगा। बट अगर नया ऐप नहीं आता है तो भी तुमने देखा यहाँ पे कि भाई सेटिंग्स वगैरह रीसेट हो जाएंगी, तो उनको सेव करके रखने के लिए मैं बताता हूँ। देखो गेम तो तुम्हारा अभी ओपन हो नहीं रहा है, ठीक है। अब तुम अपनी सेंसिटिविटी सेटिंग्स, और जो कि तुम्हें याद होगी कि तुमने सेंसिटिविटी कितनी रखी हुई है, जो कि मोस्ट ऑफ द लोगों को याद होती है, चलो कोई बात नहीं, वो भी चल जाता है। बट कंट्रोल्स कैसे, वो है ना कि बार बार एक एक जगह पर चिपकाने पड़ेंगे, तो उसमें बहुत ज़्यादा दिमाग खराब होता है। बट मैं तुम्हें बताता हूँ, सेंसी और कंट्रोल्स दोनों को तुम बचा के रख सकते हो पहले से ही, वो कैसे करना है। बट अनफॉर्चुनेटली यार एक और चीज़ बता दूँ कि एंड्रॉयड मोबाइल वाले ही कर सकते हैं, वो भी जिनके एंड्रॉयड 11 या 12 या उससे अपर वर्जन है, ठीक है। और iOS वाले नहीं कर सकते अनफॉर्चुनेटली, मैं भी नहीं कर सकता, मुझे भी सेट करने ही पड़ेंगे। बट एक और चीज़ बता दूं कि गेम्स में जो नई पॉलिसीज़ आ रही है ना, वो पॉलिसीज़ यार अब की बार तुम लोग प्लीज़ थोड़ा सा ट्राई करना कि गेम में गाली गलौच और गेम में ज़्यादा चिपके रहना और वो सब कम कर दो, ताकि तीन महीने का जो ट्रायल पीरियड है वो पास हो जाए गेम, ठीक है। उसके बाद तो तुम कुछ भी करते रहो। तो थोड़ा सा इनका ध्यान रखना बस कि हमारा गेम अब की बार सही सलामत रखना चाहते हो तो किसी को अब्यूजिव लैंग्वेज यूज़ करना, ऑल चैट पे गालियाँ वालियाँ देना, वो सब थोड़ा सा कम कर दो, क्योंकि मेरे को लग रहा है वो सारी चीज़ें भी चेक करी जाएंगी इस बार, तो उनका थोड़ा सा ध्यान रखना। अब बात कर लेते हैं भाई सेंसिटिविटी वगैरह कैसे सेव करनी है। तो यहाँ पे मेरे पास एक वीडियो है, ये वीडियो तुम अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, ठीक है। तुम्हें सबसे पहले एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है, उस एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। स्टोरेज में जाना, एंड्रॉयड में जाना, डेटा में जाना, डेटा में जाने के बाद व्यू फाइल्स करना, तो वो एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी, ठीक है। फिर से एंड्रॉयड, डेटा, और उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना। स्क्रॉल डाउन करने के बाद तुम यहाँ पे देख सकते हो अभी ये बंदा एक फोल्डर में जाएगा। एक्चुअली ये मेरे किसी फ्रेंड ने मुझे वीडियो भेजी है, रायलो ने भेजी है। रायलो को अगर आप नहीं जानते तो मैं रायलो का जो Instagram लिंक है वो तुम्हें डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके चेकआउट कर लेना। Scroll down, scroll down, scroll down, data में जाके पूरा जब तक ये दिखेगा तुम्हें कॉम डॉट पबजी मोबाइल, ठीक है। इसमें यू ई फोर गेम में आना, शेडो ट्रैकर एक्स्ट्रा में जाना, उसके बाद देखो मतलब वीडियो को तुम पीछे करके देख लेना यार अपने हिसाब से, और सेव्ड में चले जाना। सेव्ड में जाने के बाद यहाँ पे आना और नीचे आओगे तो तुम्हें एक फोल्डर मिलेगा। भाई बहुत स्लो स्लो नीचे आ रहा है बंदा, ओके।
शायद फोल्डर में जाना ही नहीं है, सेव्ड गेम्स वाला फोल्डर ही है लास्ट फोल्डर जो है। इसमें ये जो फाइल्स दिख रही है ना तुम्हें लास्ट वाली, ये देखो यू आई एलिमेंट लेआउट से लेके नीचे U I element layout slot eight तक, तो ये सारी यू आई एलिमेंट वाली फाइल्स को सेव करके अलग फोल्डर में डाल लेना, ठीक है, यू आई एलिमेंट वाली फाइल्स को। और जितनी भी है इसमें स्लॉट एट तक बनी हुई है, तो ये श्योर नहीं है कि सबके स्लॉट एट तक है, हो सकता है सबके ज़्यादा भी हो कम भी हो। और ये वाली सारी फाइल्स को कॉपी पेस्ट कर लेना किसी अदर फोल्डर में, ठीक है, अपने स्टोरेज में रख के सेव कर लेना। अब सीन ये होगा कि ये वाली फाइल्स तुम्हें क्या करना है, जब गेम आ जाएगा तुम्हारा नई अपडेट के साथ या फिर नई एप्लीकेशन के साथ या गेम कैसे भी आए, तुम्हें गेम इंस्टॉल कर लेना है, सारी की सारी फाइल्स को डाउनलोड कर लेना है, सब कुछ रेडी कर लेना है। सब रेडी करने के बाद अपने गेम को बंद करना, बंद करके ये जो सारी फाइल्स है ना ये वापस अपने गेम में डाल लेना, ठीक है। जिस जिस जगह से कॉपी कर रहे हो उसी फोल्डर में जाके पेस्ट कर देना, तो तुम्हारी मोस्ट प्रोबेबली हंड्रेड परसेंट तुम्हारी जो लेआउट जो भी uh, क्या बोलते हैं सेटिंग्स वगैरह है वो सब वापस पहले की जैसी हो जाएंगी, ठीक है। सेंसिटिविटी की गारंटी नहीं ले सकता मैं, बट मे बी लेआउट लिखा हुआ है तो शायद तुम्हारा जो कंट्रोल है वो वापस आ जाए, तो प्लीज़ इस चीज़ का ध्यान रख लेना। और अगर नहीं भी आता है तो कोई बात नहीं, क्योंकि हो सकता है एंड्रॉयड वर्जन का प्रॉब्लम आ रहा हो या कोई भी दिक्कत आ सकती है, या फिर गेम कंप्लीटली डिफरेंट बना दें वो लोग, तो शायद वो वापस ना आए। और अगर गेम में कोई प्रॉब्लम आती है तो गेम को री इंस्टॉल कर लेना, सिंपल सी बात है। आईडी वाईडी बैन होने का कोई भी टेंशन नहीं है इसमें, क्योंकि ये गेम्स की फाइल्स है, हैक की वगैरह फाइल्स नहीं है। सो या तुम लोग ये देख लेना किस हिसाब से करना अपने हिसाब से। बस इतना ही, इतनी सी इन्फॉर्मेशन देनी थी। अगर तुम लोगों को कंट्रोल्स और अपनी सेंसी याद है तो बहुत ही बढ़िया है। टिल then मैं मिलता हूँ तुमसे एक नई वीडियो में। Bye bye, take care and I am signing off.